महिला शब्द किस से बनता है? यदि हम संस्कृत व्याकरण में धातुएं होती है तो उस धातु से किस धातु से बनता है? महत पूजने धातु से महिला शब्द बनता है और जिसका अर्थ क्या हुआ जो सम्माननिया है जो आदर्णिया है जो पूजनिया है वह कौन है वह माता है देखिए जिस प्रकार से परमपिता परमात्मा पुरिस रिष्टी का संचालन करते हैं निर्मान करते हैं और अपने बात यदि उस परमपिता परमात्मा ने किसी को स्थान दिया है तो किसको दिया है माता को दिया है नारी को दिया है क्यों दिया है क्योंकि एक माता क्या करती है स्रजन करती है निर्मान करती है निर्मान करने से उसका स्थानो महान है आप देखे क्या कहा कि यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमंते टत्र देवताहा अर्थात जहां पर नारियों का सम्मान होता है नारियों का सत्कार होता है महाँ पर क्या देवता निवास करते हैं और यह भी समय था और ये सब सम्मार ये अधिकार किस ने दिलाया उस महरशी देव दैनन ने दिलाया हमें तो पढ़ने का अधिकार नहीं था वेदों को सुनने का अधिकार नहीं था और आज नारिया क्या कर रही है यज की ब्रह्मा है संचालन कर रही है और इस राष्ट्र का जो नेद्वित् महिला है हमारी राष्रुपति कौन है महिला है और इस सबका श्रेक इसको जाता है उस महर्शी देव दैनwor को जाता है जिसने पढ़ने का अधिकार दिलाया नहीं तो लगों ने कह दिया था कि इस्त्री शुद्र नाधी आताम इस्त्री और शुद्र को वेद पढ़ने का दिकार नहीं है महर्शी देव द्यायन ने वेदों के प्रमान हमारे समक्ष रखे इस्त्री ही प्रमा बभू वी था और क्या कहा यथे इमाम वाजम कल्यानी मावतानी जन शुद्र हो आप देखे यज्जो पवित हम क्या कहते हैं कि बेटियों को यज्जो पवित नहीं पहनना पर ऐसा नहीं है जिस समय ब्रह्माचारी या ब्रह्माचार्णी कहां पर जाता है गुरुकुल में प्रवेश करता है तो दोनों को समार रूप से उसी प्रकार से क्या है याज़ो पवित संसकार होता है तो यह सब किसने अधिकार दिलाए के उस महर्शी देवद्याहिन ने हमें अधिकार दिलाए माताओं जिस समय के यह सब गलत शब्नों का प्रयोग किया जाता था के दे कौन करते थे कहते उस समय के जो तठाक अधित कौन थे अपना आपको पंदित मानने वाले पंदित कहने वाले कहते हैं कि काशी की नगरी जिसको विदवत्या की नगरी कहा जाता था वहाँ पर लोग जाने से डरा करते थे और जब वहाँ पर गलत बोला गया तो रिशी दैनन्द ने शास्त्रार्थ के लिए वहाँ पर सब को क्या किया था ललकारा था और देखें जिस समय शास्त्रार्थ करने के लिए महारशी देव दैनन्द कहां पर जाते हैं काशी में जा रिशी दयानन आते हैं तो अकेले आते हैं जब वहां के लोगों ने पूछा कि आपके साथ कौन है आप अकेले आए हैं कहते हैं कि मेरे साथ मेरा इश्वर है और आप देखे वहाँ पर शास्त्रार करते हैं और उस समय लोग रिशी दैरंद की विद्वत्ता को देख करके रि हवानी लाल भारती जी का नाम आप सभी ने सुना है विद्वान है सबसे बड़े क्या है उनका नाम विद्वानों में सबसे उपर आता है और उनका PSD का जो विशे है वहा है नव जागरण के पुरोधा वे वहाँ पर अंकित करते हैं कि उस शास्त्रार्थ को देखने के पांच दस हजार की बात नहीं कहीं कहते हैं कि साथ हजार लोग वहाँ पर उपस्थित हुए थे उन साथ हजार लोगों में से कौन से लोग थे वे तो कहा कि पचास हजार लोग तो भारत के थे भारतिय थे और दस हजार लोग कहां से थे कहते हैं विदेश के थे विदेशी वहाँ पर भी बोल रहा था क्याते है जादू वह जो सर चड़ करके बोले और देखे रिशी दैलन की विद्वत्ता को देख करके आश्यरे चकित हो करके क्या कहा कि हुआ चमत्कृत विश्व अरे हुआ चमत्कृत विश्व अरे ये कौन वीरवर सन्यासी किसकी भीशड हुंकारों से काप उठी मतुरा काशी ये किसका गर्जन तर्जन है ये कौन उगलती ज्वाला है किसकी वानी में से निकली आगद्धगती ज्वाला है झब रिशीद एरन्त बोला करते थे तो कहते हैं जैसे अगनी के समक्ष जाने से क्या होता है क्याते है जब अगनी प्रचंड अवस्था में उपर की ओर उठती है उस समय क्या है कि अगनी के पास कोई नहीं जाता तो इतना ओज और तेज किसमे था क्याते है रिशी दयानन्द में था आप देखे रिशी दयानन्द का जो जादू था वो कैसे सबके उपर कैसे बोल रहा था आप देखे रिशी दयानन्द कभी विदेश नहीं गए और एक बार क्या हुआ जिस समय रिशी दयानन्द वेद प्रचार करते थे घूम घूम के यत्र तत्र जाया करते थे तो उस समय एक बार क्या हुआ कि रिशीद आयरंद बिहार में एक स्टेशन है मुंगेरे स्टेशन कहते हैं कि वहाँ पर खड़े वे हैं तो वहाँ पर क्या है कहते हैं दो दमपती अर्थाथ वहाँ पर हैं और क्या देखते हैं कहते हैं रिशीद आयरंद को जब वहाँ पर भ्रमन करते वे देखते हैं, रिशीद आरंद ट्रेन आने में समय है, तो वहाँ पर भ्रमन करने लगते हैं, इस्टेशन पर चलने लगते हैं, वहाँ जो अंग्रेजी नव यूवक है, वह क्या कहता है, कहते हैं, उसकी पतनी, अपने पती से कहती है, कि ये बाबा घूम रही है, हमें वह स्टेशन मास्टर कहता है ठीक है दुबारा फिर पत्नी कहती है और उसके बाद वह फिर कहकर की आता है और फिर भी ये कह देता है ठीक है और आप देखें परिवार में भी जब पत्नी की बात ना सुरी जाए एक बार हो गया दो बार हो गया तीसरी बार कैसे कहते हैं आप को समझ में नहीं आ रहा आप उन मास्टर से क्यों नहीं कहते कि ये बाबा एक तरफ बैठ जाए हमें अच्छा नहीं लग रहा जब पत्नी ने बड़े तेज सुर से कहा तो वहां युवग भी बहुत ही थोड़ा तेजी से जाकर के स्टेशन मास्टर से बोला कहते हैं कि मैंन स्टेशन सवामी है कैते जब झालनाम सुना और सुनकर की अपनी पत्ति को बताया किते ओए यह द्यानन सवामी है कैते प्रसंदा के साथ उच्छल पड़े और जब प्रसंद हुए तो क्या किया कंदे दोनों पति पत्नी आकर के रिशीब जान के सामने हाथ नहीं जोड़े क्या किया कैते अपनी हेड को उतारा आप जानते हैं कि अंग्रेज कभी अपनी हेड को नहीं उतारता पर यदि किसी को विशेश सम्मान देना हो तो उसके लिए क्या करता है अपनी हेड को उतारता है अपनी हेड को दोनों ने उतारा और साश्टांग प्रणाम किया और रिश दयानन है जिसका नाम ब्रिटीश सरकार में सुनाई दे रहा है और ब्रिटीश सरकार क्या है भईभीत है काप रही है वह यह दयानन्द स्वामी है तो देखिए उस रिशी देव दयानन ने कितने कार्य किये और हमें हमारे अधिकार दिलाए और वेदों में क्या कहा कि नारी क तो कौन सा इस्थान दिया गया अहम के तुह अहम उर्धा अहम उग्रा विवाचनी अर्था जो इस्थान राश्ट्र में ध्वजा का है वही इस्थान किसका है नारी का है और देखिए ये इस्थान इतना उचा इस्थान क्यों मिल रहा है कहते हैं क्योंकि नारी के अंदर व पृत्वी क्यों कहा गया क्योंकि पृत्वी संजार स्जीप में प TONER चलता ыन को वह और उफaden करती इस लिए एक नारी परिवार में रहते हैं वे परत्ते का कारिय को अपने परिवार के करते वह समाज का कारिय राष्ठ्र का क्या कर करती है सब के देखभाल किसको करनी है नारी को करनी है और देखे ये वेदों में कहा गया है का नारी को उश्या कहा गया नारी को आपहा कहा गया यह क्यों कहा गया कि जैसे ही क्या है सूर्य उद्य होता है और अंधकार को समात कर देता है कहते हैं वैसे ही नारी परिवार में क उसको पता है कि मेरा करतब भी क्या है मुझे सुभे उठना है मुझे कारिय करने है मुझे अपने बच्चों को स्कूल भेजना है मुझे पती देव के लिए भी कारिय करना है इन सब कारियों को प्रसंता के साथ करती रहती है और उसको जल किसले कहा क्याते हैं जैसे जल थोड को भी उसका भी नाम रोशन करती है और जिस कुल में वहाँ आती है उसका भी नाम रोशन करती है आप देखिए विवाज संस्कार में एक जिस समय विवाज संस्कार होता है और संस्कृत में पानिक रहन संस्कार कहते हैं वहाँ पर अनेक प्रकार के यज्जी होते हैं वहाँ लाजा होम की आउतिया दी जाती है अभ्यातन होम होता है राश्ट भृत होम होता है आप सभी ने देखा होगा कि वहां पर खील की आउति दी जाती है बच्ची के हाथ में खील दी गई फिर वहां अपने जो वर है उसके हाथ में देती है फिर उसकी आउति दी जाती है आपन तरफान पहले एक खेट में तैयार करता है और वही पर फ़झ नहीं के फिर उसको वहां से उखाड़ा जाता है उसको दूसरे कहते में लगाए जाता है वहाही कीा कर रहा है दोनों करिवारों दोनों कोईों की मर्यादा का पालन करते वे समाज में राष्ट्र में अपना स्थान बनाना है आप देखे ग्रियस्थ आश्रम के तो पहलू है दो क्याते हैं जिस प्रकार से गाड़ी है कोई ज्यादा कोई बराबर कोई सोचे मैं पुरुष से ज्यादा हूँ कहते हैं कोई ज्यादा कम नहीं है ग्रियस्थ रूपी आश्रम को किस प्रकार से चलाया जा सकता है यदि गाड़ी का एक भी पहिया क्या हो जाए थोड़ा सा हवा भी कम हो या कुछ हो जाए तो वह ठीक प्रकार से नहीं चल सकती है इसलिए कहा कि दोनों को कैसे कि दोनों पुरुष और महिला दोनों परिवार को आगे बढ़ाने वाले होते हैं उस परंपिता परमात्मा ने क्योंकि नारी को उचा स्थान दिया है तो उसकी शक्ती भी क्या है करतव्य भी जाते हैं और उसकी शक्ती भी जाते हैं कहते हैं कि राष्ट के निर्मान की दाइत्व परिवार उस समाज के निर्मान का दाइत्व किसके कंधों पर है कहते हैं नारी के कंधों पर है लोग कहते हैं बड़े बड़े सडगों से बड़े बड़े मौल से क्या होता है बड़ी बड़ी फैक्टरियों से किसका विकास होता है कहते हैं देश का विकास होता है परतु महर्शी देव दैनन कहते हैं यदि राष्ट्र का विकास चाहते हो तो किसका निर्मान करो संतान का निर्मान करो और महर्शी देव दैनन जी सत्यार्थ प्रकाश में लिखते हैं क्या लिखते हैं धार्मी की विदूशी माता विद्यते यस्य समात्रिमान आप देखें क्या कहा महीं लगो पहले की माताएं कैसे होती थी चैस शिक्षा पढ़ी हो पढ़ी हुई हो या ना हो पर वह कैसी होती थी धार्मिक होती थी और अ संतानों को क्या है उत्तम संतान बनाया करती थी वेद में कहा कि संताने कैसी होनी चाहिए तो वेद मंत्र आया और्फा नारी क्या घोष्णा कर अरे माता जी जाबाई ने, भगत सिंह की माने अपने इसी कोख से जन्मा था, और संसकारों के साथ जन्मा था, कि मेरी जो संताले होंगी, वह कैसी होंगी, शत्रों का हनन करनेइगी, पर हमें ये भी तो पहचानना है, शत्रु कौसे हैं, तो माता बता रही है, शिक्षा दे यह एक तो अपने अंदर के शत्रू है काम longer लोब मोहँ करें इनको समात करना है हमें क्ढुद नहीं आना है क्यातेए अधिस जीवन में बच्चे तुम 어ww करोगे तो भी व्यक्ति को क्रोध आता है सब कुछ उसका नश्च हो जाता है समार्थ हो जाता है कि प्रान तक भी संकट में आ जाते हैं कि पता नहीं चलता और जब क्रोध कम हो जाता है तो क्या कहते हैं अरे मैंने ऐसा कर दिया कि मुझे पता नहीं चला मैं गुस्से में था इसलिए हमें विवेक रखना है कि हमारी संताने जो अंदर के शत्रू हों है उनको भी समात करने वाली हो और जो बाहर के शत्रू बाहर के शत्रू कौन से है कहते हैं जो गो हत्यारे हैं जो हमारी बेहर बेटियों के साथ गलत विवार करने वाले हैं नारी कहा रही है कि मेरी संताने जहां पर होंगी वहां पर शत्रू नहीं टिक सकता और दूसरा कहा कि मेरी बेटी कैसी हो क्याते हैं दुहिता विराट अर्थात विविध विद्याओं से विविध सुसंस्कारों से वहां कैसी होनी चाहिए सुशोभित होनी चाहिए कि वह जह पर जाए अन्धिकार संव geç यह इदि वह परिवार में सब को प्रेम के सूत्र बे नहीं बांग सकती है सवर्ण के सूत्र में नहीं बांग सकती है यह तो उसकी जो विद्या है वह अपूर है इसलिए बेटी को कैसा होना चाहिए क्याते हैं कि अपने परिवार को कैसे बांद करके रखना है एक ताके सूत्र में बांद करके रखना है देखें दो शब्द हैं एक है जय और एक है संजय आप कहेंगे कि जय का अर्थी भी क्या है क्याते हैं जीतना पर देखें जीता भी दो प्रकार से जाया जा सकता है एक तो कैसे क्याते हैं दो व्यक्तियों को लड़ा दीजे लड़ा करके तो क्या होता है कि ऐसे भी जीता जा सकता है परंतो नारी कह रही है मैंने किसी को लड़ा करके नहीं जीता मैंने दूसरों के हृते को कैसे जीता है कहते हैं यच्चों के नुष्टान से सबकी सेवा से सबकी सेवा शुशुशा से मैंने परिवार काल की नारियां कैसी थी कहते हैं कि जिस समय क्या कहा था मदालसा ने किस प्रकार से अपने संतानों को उत्पन किया था किस भाव के साथ किस विचार के साथ काता शुद्धों सी बुद्धों सी निरंजनों सी संसार माया परिवर्जितों सी संसार स्वपनम त्यजमोह निद्र मदाल सा एवं वाच्य पुट्रम, अर्थात कि तुम शुद्ध हो बुद्ध हो इस प्रकार से अपनी सन्तान को जन्मा ठा और देखे जब चारों पुत्रों को क्या बना दिया, वेरागी बना दिया, तो उस समय क्या किया, कहते हैं राजा कहते हैं कि हे देवी मेरे चारो पुत्र क्या बन गए वेरागी बन गए एक ऐसा पुत्र चाहिए जो राजपाठो समाल सके फिर वह माता उसी तयारी में लग जाती है उसी प्रकार का आहार व्यवार अध्यान करती है और जो अगला पुत्र होता है वह कैसा होता है कहते हैं वह राजा बनता है आप देखें अभुमन्यों का उधारन आप सुनते हैं कि अभुमन्यों ने चक्र वेदन कहां सीख लिया था माता के गर्भ में सीख लिया था इसलिए हमें क्या करना है कि हमें अपनी शक्तियों को पहचानना है उस परंपिता परमात्मा ने ना जाने हमें कितनी शक्तियां दी है परंटु क्या है क्याते हैं कि हम उदासेन हो जाते हैं अपनी शक्तियों को नहीं पहचानते इसलिए संसार में क्या करना है कियाते हैं अपनी शक्तियों को, अपनी स्वाभिमान को जीवित रखना है, आप देखें अनेको उधारण हमें प्राप्त होते हैं, कि चहें युध कला हो, उसमें भी नारिया क्या थी? निपुन थी, कहीं क्या थी? कहते हैं युध कौशल में निपुन थी, जिस समय राजा दश्रत युद के लिए जाते हैं तो कई कई उनके साथ जाती हैं आप रामायन को पढ़िए तो चाहे शास्त्र विद्या हो और चाहे वेदों के भाष्यों की बात हो जिस साम महिला क्या थी सभी कारियों में निपुण थी आज भी निपुण है क्याते हैं कि कहीं यदि हम अ नारियों का इतिहास उठा करके हमें क्या कर लेना चाहिए कहते हमें अवश्य पढ़ना चाहिए आप देखे शास्त्रार्त की बात हो रही थी तो नारिया भी प्राचेन काल की नारिया भी शास्त्रार्त करती थी जिस समय मंदन मिश्रों और शंक्राचार्ये के बीच शास् कि पराजय को स्विकार करूंगी और देखिए शास्त्रात करती है और किसको हरा देती है शंक्राचार्य को हरा देती है और शंक्राचार्य क्या कहते हैं शास्त्रानी सर्वानी शडंग वेदान काव्या धिकान यदत्र सर्वम कहतें कि यहाँ जो बाला है छे शास्त्रों को छ प्रणनी रहती थी आप देखे आज भी नारियों को अपनी भूमी का निभानी होगी किस प्रकार से कि हमारी संतानों की क्या पांच प्रकार के भकार बताएं हैं कि हमारी संताने वेश भूशा आज कल बहुत बड़ी बात है न कि हमारे घर से जब बेटिया निकल रही है तो इन सब बातों का क्या करना है ध्यान रखना है उनके वस्त्रों से ले करके उनके खाने पीने से ले करके उनके मित्र बन करके क्याते हैं कि क्या बनना है क्याते हैं कि पहली गुरु किसे कहा गया पहली गुरु मा को कहा गया मात्रिमान, पित्रिवान, आचार्यवान, पुर्षो, वेदा, तो उसमें पहली गुरु कुन सी है? माता है, अपनी शक्ति को पहचान करके कार्ये करना है, आप देखिए, यदि स्वाभिमान की बात हो, क्याते हैं, बेटी को कैसा होना चाहिए, क्याते हैं, जैसे मध्ध्या हमारी तरफ गलत निगाओं से नहीं देख सकता आप देखिए प्राचीन काल की मध्य काल की हम बात करते हैं कि आप देखिए जिस समय पदमिनी को किसमें दिखाने की बात कही थी क्याते हैं दरपण में देखने की बात प्रतिविम्ब देखने की बात खिलजी ने कही थी तो 16 हजार कौन युद के लिए युद भूमी में पहुँच गए थे और जब पता चला कि हम अपने इस युद में नहीं जीत पाएंगे तो उस समय क्या किया था सोलह हजार राणियों ने क्याते हैं कि अगनी को जला करके जोहर कर लिया था और सारी उसमें क्या थे अपना आपको समाप्त किया था क्यों समाप्त कर दिया था क्याते हमारे मरने के बाद भी विधर्मी हमारे शरीर को छूना सके इस विचारों के साथ इस भावना के साथ सोय को अगनी में जला करके समाप्त कर दिया था और देखिए जिस समय खिल जी दंदन आता वा अंदर प्रवेश करता है और क्या देखता है कि वहाँ पर एक वृध्ध माता बैठी हुई है और पूसता है कि पद भी नहीं कहा है तो उसे चल जलती वी चिता की और इशारा करते है क्या कहती है कि उधर है कि कोई संदेश दिया है क्या तो वहाँ एक वृध्ध माता संदेश देती है उसमें क्या लिखावा था कहते हैं क्या था कि किसी भी सूरत पे पापी इस शरीर को पा नहीं सकता और ये भोजन शेर का है कुट्ता इसे खा नहीं सकता तो देखिए हमा जो स्वाभी मान है वहां कल भी हमें जीवित रखना था और आज भी जीवित रखना है बस हमें अपनी शक्तियों को पहचानना है जब इन आखों में इतना तेज होगा तो कोई भी दरिंदा हमारी तरफ आख उठा करके नहीं देख सकता और यह सारी जिम्मेदारी माताओं आ देखिए क्याते हैं कुछ लोग थे जो वक्त के सांचे में ढल गए और कुछ लोग थे जो वक्त के धाजे बदल गए हमें अपनी भूमिका को निशित करना है कि हमारी जो भूमिका है वह काहां पर है सो से अधिक देशों में देखा जाने वाला सरवाधिक लोग प्रिये और सबसे अधिक फ्लोवर्स के साथ पूरी दुनिया में आरे समाज के विचारों का परचार करने वाला एक मात्र चैनल वैदी परचार